मित्रों जय माता दी, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2025 में सफला एकादशी कब है? 14 या 15 दिसंबर को। जानिए सही दिन व तारीख, पूजा का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि और एकादशी तिथि कब शुरू होगी, कब समाप्त होगी और इस दिन क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, शास्त्रों के अनुसार सभी व्रतों में एकादशी व्रत को श्रेष्ठ माना जाता है। हिंदी पंचांग के अनुसार प्रत्येक वर्ष पौष मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को सफला एकादशी का व्रत रखा जाता है। सफला एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा अर्चना की जाती है। ऐसी मान्यता है कि सफला एकादशी के दिन भगवान विष्णु की विधिवत पूजा अर्चना करने से, व्रत रखने से सभी कार्यों में सफलता मिलती है। और इस दिन तुलसी माता के समक्ष दीपक जलाने के साथ दीपदान करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। मित्रों, अब पूजा करने की विधि को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मित्रों, सफला एकादशी के दिन प्रातःकाल स्नान आदि करने के बाद व्रत का संकल्प लेकर भगवान विष्णु की विधिवत पूजा करें। इसके बाद धूप, दीप, फल और पंचामृत आदि अर्पित करें और इस दिन रात्रि में जागरण जरूर करें। और एकादशी व्रत के अगले दिन द्वादशी पर किसी जरूरतमंद व्यक्ति या ब्राह्मण को भोजन कराकर दान दक्षिणा देकर व्रत का पारण करें। सफला एकादशी के दिन पांच काम भूल कर भी नहीं करना चाहिए। सफला एकादशी के दिन बिस्तर पर नहीं बल्कि जमीन पर सोना चाहिए। सफला एकादशी के दिन मांस, मदिरा और लहसुन और प्याज का सेवन नहीं करना चाहिए। सफला एकादशी की सुबह दातून करना भी वर्जित माना जाता है।
इस दिन किसी भी पेड़ या पौधे की फूल पत्ती नहीं तोड़ना चाहिए। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2025 में सफला एकादशी कब है, तो आपको बता दें कि वर्ष 2025 में सफला एकादशी 15 दिसंबर दिन सोमवार को मनाई जाएगी। एकादशी तिथि प्रारंभ होगी 14 दिसंबर 2025 को शाम छः बजकर उनचास मिनट पर। एकादशी तिथि समाप्त होगी 15 दिसंबर 2025 को रात नौ बजकर उन्नीस मिनट पर। व्रत पारण करने का शुभ मुहूर्त है 16 दिसंबर 2025 को सुबह छः बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर चौवन मिनट तक रहेगा।